नमस्कार, इंडिया न्यूज देख रहे हैं आप, मैं गरिमा श्रीवास्तव आपके साथ। हम सब ट्रेन में कभी ना कभी यात्रा जरूर कर चुके होंगे। जब भी आप ट्रेन में सफर करने का प्लान करते हैं तो आपको टिकट में अक्सर कई तरह के कोड्स नजर आते हैं। इनमें R Q W L, G N W L, N O B S, R S W L लिखे होते हैं। कई बार टिकट वेटिंग लिस्ट में भी चला जाता है। इसमें कई बार वेटिंग लिस्ट का टिकट कभी कंफर्म होता है तो कभी रह जाता है। कई बार टिकट कंफर्म हुआ या नहीं, कोड की जानकारी नहीं होने पर उसका मतलब आप समझ भी नहीं पाते। और आपकी इसी दुविधा को दूर करने के लिए हम आज आपको इन शॉर्ट में दिए गए शब्दों का मतलब समझाने जा रहे हैं। सबसे पहले बात करेंगे G N W L यानी कि जनरल वेटिंग लिस्ट की। इसका मतलब है जनरल वेटिंग लिस्ट। आपने जिस ट्रेन की टिकट ली है वो ट्रेन वही स्टेशन या आसपास स्टेशन में बनकर खुलती है। इसमें टिकट कंफर्म होने के चांसेस ज्यादा होते हैं। अब बात करते हैं डब्ल्यू एल यानी कि वेटिंग लिस्ट की, यानी सीट कंफर्म नहीं है, वेटिंग लिस्ट ज्यादा नहीं है तो टिकट कंफर्म हो सकती है। अब हम बात करेंगे सी एन एफ की। सी एन एफ का मतलब होता है कंफर्म सीट। इसका मतलब साफ है कि आपकी सीट कंफर्म हो चुकी है, साथ ही आपको bogie number, seat number, P N R number भी टिकट पर नजर आएगा। अब हम बात करेंगे आर एल डब्ल्यू एल की। इसे रिमोट लोकेशन वेटिंग लिस्ट कहते हैं। दो बड़े स्टेशनों के बीच जहां पर ज्यादा ट्रेन नहीं आती तो ऐसे में इस तरह का टिकट मिल जाता है। ऐसे टिकट कंफर्म होने के चांसेस ज्यादा होते हैं। अब हम बात करते हैं आर एस डब्ल्यू एल की। कई बार टिकट पर R S W L code लिखा होता है और इसका full form road side station waiting list होता है। जब टिकट ट्रेन के शुरू होने वाले स्टेशनों से रोड साइड स्टेशन या उसके पास पड़ने वाले स्टेशनों के लिए बुक कराया जाता है तो ये कोड आता है। इस तरह के वेटिंग टिकट में कंफर्म होने की संभावना काफी ज्यादा होती है। अब हम आपको टी क्यू डब्ल्यू एल के बारे में बताएंगे। ये तत्काल टिकट की वेटिंग लिस्ट होती है। तत्काल बुकिंग करने पर अगर नाम वेटिंग लिस्ट में आता है तो ये स्टेटस टी क्यू डब्ल्यू एल दिखाता है। इसके कंफर्म होने के चांस काफी कम होते हैं। अब हम आपको पी क्यू डब्ल्यू एल के बारे में समझाते हैं। इसका मतलब है under pooled quota waiting list. General waiting list से अलग तैयार होती है। इसमें ऐसे पैसेंजर्स की जानकारी होती है जो ट्रेन ओरिजिनेशन और डेस्टिनेशन के बीच के स्टेशनों के बीच यात्रा करते हैं। इसमें भी टिकट कंफर्म होने के चांसेस काफी कम होते हैं। अब हम बात करते हैं एन ओ एस बी की। इसको नो सीट बर्थ कहते हैं। रेलवे 12 साल से कम उम्र के बच्चों से चाइल्ड फेयर लेता है, लेकिन उन्हें सीट अलॉट नहीं होती। ऐसे में पी एन आर स्टेटस में एन ओ एस बी कोड नजर आता है। अब हम बात करेंगे आर ए सी की। इसका मतलब तो आप जानते ही होंगे कि आपको सिर्फ बैठकर सफर करना पड़ेगा। आपको सिर्फ बैठने की जगह मिलेगी, लेकिन आप आराम से सोकर नहीं जा पाएंगे, यानी आप आधी सीट के हकदार हैं। अब चलिए बर्थ के बारे में जान लीजिए। यूबी, यूबी का मतलब है नंबर के सामने अपर बर्थ लिखे होने का मतलब होता है अपर बर्थ। एमबी, नंबर के सामने एमबी लिखे होने का मतलब होता है middle berth. LB, L number के सामने एलबी लिखे होने का मतलब होता है लोअर बर्थ। अब आप ये कोड देखेंगे तो आप सब कुछ अच्छे से समझ जाएंगे। ऐसी और भी तमाम जानकारियां आप सभी तक लगातार पहुंचाते रहेंगे। बने रहिए इंडिया न्यूज के साथ। धन्यवाद।